नमस्कार, Rajan Rathod films bhakti प्रार्थना फ्रॉम हिंदू वेदास में आप सभी लोगों का मैं हार्दिक स्वागत करता हूं। mantra vigyan kaise kaam karta hai और कितना सटीक है, तो दोस्तों सबसे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करें। आइए अब mantra vigyan के बारे में बात करते हैं। mantra vigyan पे आज के समय में भरोसा करना बहुत कठिन है, क्योंकि हमारे पास जब किसी चीज के सूत्र खो जाते हैं तब बड़ी कठिनाई होती है। अब हमारे बस मंत्र बच गए हैं, लेकिन उसका विज्ञान खो गया है। मंत्र का विज्ञान नाद के विज्ञान पे काम करता है। नाद का अर्थ हर अक्षर का, हर शब्द का एक विशेष ध्वनि है, जिसे नाद भी कहते हैं। वो ध्वनि हमारे मन पे, हमारे शरीर पे एक विशेष प्रभाव डालती है। हमारे शरीर का कुछ विशेष हिस्सा कुछ विशेष शब्दों को बोलते हुए उसमें सम्मिलित होता है। जैसे आप हुम बोले तो आपके हृदय से लेकर आपके नाभि तक विशेष कंपन होगा। आप शांत होकर मां की ध्वनि करें तो आप पाएंगे आपके दोनों आंखों के बीच आपको हल्का कंपन महसूस होगा। जैसे आप बिना जीभ का प्रयोग किए ह तो बोल सकते हैं, परंतु ट नहीं बोल सकते। इसी तरह हर अक्षर, हर शब्द किसी न किसी तरह आपके शरीर के किसी विशेष हिस्से पे प्रभाव डालता है। कुछ विशेष शब्द आपके मन पे भी प्रभाव डालते हैं। जैसे कि कोई आपको मूर्ख कहे, आपका मन तुरंत गुस्से से भर जाएगा। कोई आपको सज्जन कहे, आप तुरंत प्रसन्न हो जाएंगे। इसी प्रकार मंत्र आपके मन पे भी प्रभाव डालता है। अब आती है वो बात जिस पे विश्वास करना मुश्किल है, यानी मंत्र से बहुत दूसरी परिस्थितियां भी बदली जा सकती है। अब उसको समझना बहुत कठिन है, क्योंकि वो अनुभव का विषय है। हर मंत्र का एक विशेष देवता होता है जो उस जप से प्रसन्न होता है और आपके मनोरथ को पूरा कर सकता है। अब ये देवता वाली बात अंधविश्वास लग सकती है, पर अगर आपने गणितज्ञ रामानुजम के बारे में पढ़ा होगा तो वो कहा करते थे कि उनकी सारी मैथ का ज्ञान उनकी कुल देवी नामागिरी लक्ष्मी जी को एक और नाम से आते हैं। उन्होंने किसी शिक्षक से ज्ञान नहीं प्राप्त किया था। The man who knew infinity movie में उनके बारे में ये तथ्य दिखाए गए हैं। मंत्र भी जड़ और चैतन्य होते हैं, जैसे मुर्दा आदमी और जिंदा आदमी होते हैं। मुर्दा आदमी के पास भी वही शरीर है, परंतु उसमें प्राण नहीं है। जैसे एक मोबाइल स्विच ऑफ है, आप उससे काम नहीं ले सकते हैं, पर स्विच ऑन हो तो उससे सारे काम किए जा सकते हैं। जो आप किताब से मंत्र पढ़ लेते हैं वो मुर्दा मंत्र है, उन्हें जपते रहिए, कुछ नहीं होगा।
मंत्र अगर चैतन्य हो तो बहुत कुछ किया जा सकता है उस मंत्र से। दुर्भाग्य से कान फुकवा गुरु बढ़ गए हैं जो आपको मंत्र दे देंगे, आप जपेंगे, कुछ होगा भी नहीं और आप में अविश्वास आ जाएगा। आजकल बहुत कम लोग हैं जो आपको चैतन्य मंत्र दे सकते हैं या मंत्रों को चैतन्य करने की विधि बता सकते हैं। इसलिए आज के समय में मंत्र की प्रासंगिकता बहुत कम है, क्योंकि इसका विज्ञान बहुत हद तक लुप्त हो गया है। मंत्र कैसे काम करता है? तो जैसे आपने हनुमान चालीसा में सुना होगा कि जो शतबार पाठ करे कोई, छूटे ही बंदी महासुख होई। यानी कि जो भी व्यक्ति हनुमान चालीसा का सौ बार पठन करेगा, सौ बार पाठ करेगा, तो उसकी सारी दुविधाएं और वो सारे दुखों से मुक्त हो जाएगा। तो ऐसा क्यों कहा गया है? ऐसा इसलिए कहा गया है कि अगर आप किसी भी मंत्र को सिर्फ एक बार पढ़ते हैं तो उसकी इफेक्ट नहीं आती, उसके ऑरा नहीं बनते, उसकी एनर्जी उतनी नहीं बनती, वो सिर्फ एक बिंदु है। अगर उसी वक्त पे हर रोज, अगर आप सुबह सात बजे करते हैं या किसी भी टाइम पर करते हैं, तो हर रोज उसी जगह उसी वक्त उस मंत्र को रोजाना बोलते रहते हैं, तो धीरे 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 करके उसका प्रभाव बढ़ता है। वो प्रभाव होता है तुम्हारे ऑरा में, तुम्हारे शरीर में, तुम्हारे मन में। तो इस तरह से आप किसी भी मंत्र को रोजाना करने पर ही आप उसका फल पा सकते हैं। नमस्कार।